हेलो डार्लिंग फैंस, चलिए बात करते हैं डार्लिंग प्रभास की अपकमिंग फिल्मों के बारे में। मैंने यहाँ पे दो लिस्ट बनाया है, एक है कंफर्म वाला जिसको डार्लिंग प्रभास साइन कर चुके हैं, तीन चार सालों के अंदर बहुत सारी फिल्में जो हैं हमें देखने को मिल जाएंगी। और दूसरा लिस्ट है सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक चांसेस वाला कि बहुत सारी फिल्में आगे चल करके हो सकेंगे। ऐसा नहीं है कि रूमर्स है, डायरेक्टर लोग आकर के डायरेक्टली मेंशन करे हैं कि वो लोग डार्लिंग प्रभास के साथ एक फिल्म लेकर के आना चाहते हैं, लेकिन डार्लिंग प्रभास अभी तक साइन नहीं करे हैं, वो फिल्म में नहीं जुड़े हैं। सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक चांसेस है कि बहुत सारी फिल्में भी आगे चल करके आ सकती हैं। ओके, और मैं आपको बता देना चाहूंगा कि दोनों लिस्ट को मिला करके टोटल मूवीज होते हैं एटीन, एटीन मूवीज। मतलब डार्लिंग प्रभास की उम्र खत्म हो जाएंगी और बहुत सारी फिल्मों का लिस्ट खत्म नहीं होने वाला है। जब तक वो इंडस्ट्री में है बड़ी बड़ी फिल्में देते रहेंगे, इसी वजह से तो वो ऑलवेज नंबर वन बन करके ही रहने वाले हैं। कुछ इस तरह का प्लानिंग है उनका, और सारे के सारे बिग बजट और डायरेक्टर लोगों की ड्रीम प्रोजेक्ट वाली फिल्म है। तो चलिए बात करते हैं कौन कौन सी फिल्म है। पहले मैं कंफर्म वाला आपको बता देता हूं जो कि हमें तीन चार सालों के अंदर देखने को मिल जाएंगी। पहले तो है कल्कि two eight nine eight AD movie जो कि हमें जून के लास्ट वीक में देखने को मिलेगा। ट्वेंटी जून या फिर ट्वेंटी सेवन जून इसका रिलीज डेट होने की चांसेस है। दूसरे नंबर पे है राजा साहब मूवी जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव, अ, संक्रांति के मौके पर हमें ये फिल्म देखने को मिलेगी। कन्नप्पा मूवी है, विष्णु मंचू जी का कन्नप्पा मूवी है जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के शुरुआती दिनों में ही देखने को मिल जाएगी। शायद वो फरवरी मार्च तक आ जाएगा, मार्च तक आ जाएगा मेरे ख्याल से, फरवरी लास्ट या फिर मार्च फर्स्ट में शिवरात्रि के दिन आएगा टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। और सलार टू मूवी है जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के आखिरी चरण में या फिर मिडिल में देखने को मिलेगा। स्पिरिट मूवी है टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के आखिरी चरण में या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स के शुरुआती दिनों में देखने को मिल जाएगा। फौजी मूवी है, फौजी मूवी वो है जो हनु राघवपुरी के साथ जो फिल्म बना रहे हैं वो एक, अ, पीरियोडिक ड्रामा फिल्म होने वाली है और वो फिल्म जो है हमें टू थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स में देखने को मिलेगा। कल्कि टू मूवी आएगी, कल्कि two eight nine eight AD movie का सेकंड पार्ट आएगा। उसके बाद रावण मूवी है जो कि प्रशांत नील जी के साथ है, दिल राजू इसके बारे में जिक्र कर रहे थे, वो इस फिल्म को प्रोड्यू-, प्रोड्यूस करेंगे। तो ये आठ मूवी जो है एकदम से कंफर्म है और ये फिल्में, अ, हमें तीन चार सालों के अंदर देखने को मिल जाएगा। अभी हम बात करते हैं सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक चांसेस वाली फिल्में जो कि हमें आगे चल करके देखने को मिल सकती है, जिसमें से ऑलमोस्ट कंफर्म है। आप तो मुझे अभी comment भी करोगे कि भाई ये कंफर्म है, आप उसको सिक्सटी सेवेंटी परसेंट वाले लिस्ट में क्यों रख रहे हो। ओके, लेकिन मैं वहां पर रखा हूं क्योंकि वो अभी तक, अभी तक डार्लिंग प्रभास जो है वो साइन वगैरह नहीं करे हैं और एकदम से कंफर्म नहीं हुआ है, इसी वजह से। पहला है डूड मूवी जो कि गोपी चांद और डार्लिंग प्रभास की दोनों का फिल्म आने वाली है, वो एक, अ, ड्रीम होने वाला है एक्चुअली में, तो डूड मूवी आएगा। उसके बाद लोकेश कनगराज काफी बार वो अपनी एक फिल्म के बारे में जिक्र करे हैं कई सारे इंटरव्यू में लोकेश कनगराज जी, जो कि डार्लिंग प्रभास के साथ वो फिल्म बनाएंगे। तो वो फिल्म अभी तक डार्लिंग प्रभास साइन नहीं करे हैं, इसी वजह से मैंने sixty percent, sixty seventy percent chances वाले लिस्ट में रखा है, लोकेश कनगराज के साथ आएगा। उसके बाद Saaho two, Saaho two movie आने की चांसेस बहुत ज्यादा है, जिसका खुलासा एकदम से हो जाएगा ओजी मूवी के बाद। ओजी मूवी हमें 27 सितंबर को देखने को मिलेगी और 27 सितंबर के बाद, मतलब ओजी मूवी देखने के बाद वो फिल्म में ही हमें पता चल जाएगा कि साहो का सीक्वल आगे चल करके आ रही है या फिर नहीं, क्योंकि आ, सुजीत जो है वो एकदम से कंफ्यूज कर दिए हैं, कंफ्यूज नहीं यार, सरप्राइज कर दिए हैं, एक्साइटमेंट बढ़ा दिए हैं कि वो आगे चल करके कुछ कर रहे हैं, यूनिवर्स वगैरह कुछ करने जा रहे हैं, इसके ऊपर वो कुछ इस तरह का क्यूरियोसिटी वाला मैसेज छोड़े हैं। स्पिरिट टू भी आने की बहुत ज्यादा चांसेस है, एनिमल के बाद एनिमल पार्क जैसा स्पिरिट टू भी आने की बहुत ज्यादा चांसेस है। कल्कि थ्री, कल्कि को तो बहुत पहले से ट्रिलोजी ट्रिलोजी कहा जाता था, लेकिन पार्ट टू का कंफर्म है, पार्ट थ्री क्या होगा वो बाद में पता चलेगा एक्चुअली में। अभी तो पार्ट टू भी ये नहीं लगता है, मतलब कंफर्म नहीं किए हैं, लेकिन पार्ट टू आने की बहुत ज्यादा चांसेस है क्योंकि फिल्म वैसा है। लेकिन पार्ट थ्री तक ये लोग लेकर के जाएंगे नहीं जाएंगे वो थोड़ा सा डगमगा रही है, इसी वजह से मैंने सिक्सटी सेवेंटी परसेंट चांसेस वाले लिस्ट में रखा है कल्कि थ्री। Salaar three, okay, Salaar three भी भाई जिस तरह की कहानी है वो दो पार्ट में समाने वाली नहीं है, बिल्कुल ये केजीएफ की तरह ही जा रहा है, जो कि मल्टी पार्ट्स की फिल्म होगा। पार्ट टू पार्ट थ्री भी आने की बहुत ज्यादा चांसेस है, जो कि पार्ट टू के बाद ये कंफर्म होगा और ये सिक्सटी सेवेंटी परसेंट चांसेस से लिस्ट से वो आकर के कंफर्म वाले लिस्ट में शामिल हो जाएगा सलार थ्री। उसके बाद बाहुबली थ्री, ओके, बाहुबली थ्री को लेकर के बहुत सारी अपडेट आती हैं, मतलब बहुत सारे पोर्टल में कहा जाता है कि S S M B twenty nine movie के बाद एस एस राजामौली जो है वो बाहुबली थ्री ही लेकर के आएंगे। ओके, कुछ इस तरह का अपडेट हमें मतलब एस एस राजामौली सर भी कई सारे इंटरव्यू में बता चुके हैं। वो ट्रिपल आर टू के बारे में भी बताते हैं। वो एक्चुअली जिस फिल्म के ऊपर काम करते हैं उसके ऊपर फोकस अच्छे से अच्छे से देते हैं, पूरा का पूरा ध्यान देते हैं उसके ऊपर, और नेक्स्ट प्रोजेक्ट को लेकर के एकदम से गुमराह कर देते हैं लोगों को। तो S S M B twenty nine movie आने के बाद हमें पता चल जाएगा कि बाहुबली थ्री वाकई में S S M B twenty nine के बाद आ रही है या फिर ट्रिपल आर टू आ रही है या फिर महाभारत आएगा, क्या पता। ओके, वो S S M B twenty nine के बाद ही आएगा, लेकिन बाहुबली थ्री भी सिक्सटी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक चांसेस है कि वो फिल्म भी आगे चल करके आएगी। ओके, क्योंकि प्रभास हो गए, एस एस राजामौली सर हो गए, ये विजेंद्र प्रसाद जी हो गए, सबके सब बाहुबली थ्री के बारे में जिक्र करे हैं, तो वैसे ही उम्मीद दे करके कभी नहीं लाएंगे ऐसा तो नहीं होगा। बाहुबली थ्री आएगा डेफिनेटली, टाइम लगेगा उसे। उसके बाद सुकुमार के साथ एक फिल्म आने वाली है, वो भी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक चांसेस है, वो सुकुमार भी एक फिल्म लेकर के आएंगे। और वो एक्चुअली ये पुष्पा थ्री आने के बाद और फिर ये जो रामचरण जी के साथ जो जो उनका फिल्म है वो फिल्म आने के बाद ही पता चलेगा कि प्रभास के साथ वो फिल्म आगे चल करके कर लेंगे या फिर नहीं लेंगे। बोयपति श्रीनू के साथ भी फिल्म आने वाली है। बोयपति श्रीनू भी एक स्क्रिप्ट लिखे हैं डार्लिंग प्रभास के लिए, वो भी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक चांसेस है। अगर डार्लिंग प्रभास हाँ बोलते हैं तो ये फिल्म भी आगे चल करके जाएगी। पर मुझे जितना पता है डार्लिंग प्रभास के फैंस लोग बोयपति श्रीनू के साथ डार्लिंग प्रभास की कॉम्बिनेशन को लेकर के नाराज हैं, तो इसी वजह से डार्लिंग प्रभास हामी भरेंगे नहीं भरेंगे वो बाद में पता चलेगा। सिद्धार्थ आनंद के साथ एक फिल्म आने वाली है जो कि होल्ड है, आप लोगों को पता है अभी के लिए, क्योंकि सिद्धार्थ आनंद स्पाई यूनिवर्स में बिजी हैं और डार्लिंग प्रभास अपनी अपकमिंग फिल्मों में बिजी हैं। दोनों जब भी फ्री होंगे तो ये जो मैत्री मूवी मेकर्स सिद्धार्थ आनंद के साथ जो कॉम्बिनेशन वाला जो बहुत चर्चा हो रही थी वो प्रोजेक्ट जो है आगे वर्कआउट हो सकती है, आगे चल सकती है, वो भी बाद में पता चलेगा। मेरे ख्याल से टाइगर वर्सेस पठान पठान मूवी देखने के बाद सिद्धार्थ आनंद कौन सी फिल्म में जुड़ रहे हैं, वो डार्लिंग प्रभास को लेकर के फिल्म बना रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो बाद में पता चलेगा। मतलब टाइगर वर्सेस पठान मूवी आने के बाद ये फिल्म जो है फ्लोर पे जाएगी नहीं जाएगी या फिर कंप्लीटली कैंसिल हो जाएगी, होल्ड से एग्जाम से कैंसिल हो जाएगी, उसके बारे में पता चलेगा। ओके, तो इन सारी फिल्मों को अगर लिस्ट को हम देखते हैं तो भाई एटीन मूवीज होते हैं और कंफर्म वाला जो है आठ मूवी है, एट मूवीज है। ओके, और ये जो मैंने सीक्वल वाली बात करी, साहो टू, स्पिरिट टू, कल्कि थ्री, सलार थ्री, इसमें से कल्कि थ्री और सलार थ्री मुझे एकदम से कंफर्म लगती है जो कि आगे चल करके आ सकती है, क्योंकि ये इन दोनों फिल्म की कहानी, इन दोनों फिल्म के प्लॉट जो है बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, तो पार्ट थ्री आने की बहुत ज्यादा चांसेस है। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा सारे के सारे बिग बजट फिल्म है, बड़ी बड़ी फिल्म है, एक्सपेरिमेंटल फिल्म है, आगे चल करके हमेशा डार्लिंग प्रभास रिस्क ही उठाने वाले हैं और बड़ी बड़ी फिल्म लेकर के ही आने वाले हैं और सिनेमा जगत में कुछ नया जरूर दिखाएंगे इंडियन सिनेमा के लवर्स लोगों को, ये बात तय है। और इसी वजह से शायद बहुत सारे लोग उनको हेट भी करते हैं, क्योंकि बंदा आगे चल करके बहुत कुछ सोच करके रखा है जो कि तबाही जरूर लेकर के आएगा। ओके, और उनकी उम्र खत्म हो जाएगा मेरे भाई, लेकिन फिल्म का लिस्ट खत्म नहीं होने वाला है। तो ऐसा अपकमिंग लिस्ट, इस तरह का लाइनअप कौन सी हीरो का है, comment जरूर करिएगा। ओके, इसी वजह से वो ऑलवेज नंबर वन है मेरे ख्याल से। Thanks for watching, have a nice day, take care.